हलो दोस्तों वेलकम तो केमिस्ट्री टुट्रील पाथ शालाव मैं इंदेश पाथक आज मात कर गए अगले मंटी कोच्वाइस कोश्चन की जो हमने लिया है एसेड बेस और सॉल चैप्टर से क्या कहता है कोश्चन क्या सॉलूशन है स्टॉर्ण दे कलर अफ रेड लित्मस इस सॉलूशन है स्टॉशन है है न यह बताया गया है कि यह असिड है आप खहत या बताया गया है कि ये solution acid है या base है या फिर ये neutral है ठीक है अब कैसे पता चलेगा कि ये कौन सा solution है तो मैं देखना होगा acid, base और neutral की properties क्या होती है acid जो H plus iron दे ठीक है और blue litmus को red में convert कर दे B to R ठीक है, neutral neutral में कोई reaction नहीं होगा और ये litmus paper test में no change base की बात करें तो base के अंदर क्या होता है base में litmus paper जो है red से blue में convert हो जाता है और OH hydroxyl iron release करता है, ठीक है ये base की property, इससे बता चलता है कि हमारा जो solution है P, वो एक base है अब बात करते हैं pH scale की pH scale जैसे हमने अभी तक पढ़ा कि 15 अलग-अलग sections में डिवाइड होता है 0 से 14 और जो center section होता है 7, ये होता है neutral जितने भी neutral solutions हैं जैसे water ये सभी 7 पे लाई करते हैं इनका pH क्या होता है, 7 होता है अब 7 से जो कम होगा pH पर वो सब acid होंगे और 7 से जो ज़्यादा होगा वो होंगे base या alkaline solution अब हम बात करें हमारे पास जो options दे रखे हैं इनमें ये कहां कहां लाई करते हैं तो 2 कहीं यहाँ लाई कर रहा होगा 5 यहाँ कर रहा होगा 7 इसी point पे और 10 यहाँ हमने जान लिया कि जो solution है base है 2 नहीं हो सकता 5 नहीं हो सकता 7 नहीं हो सकता कौन सा होगा? 10 तो answer क्या है? 10 इस तरह हमें पता चला कि एक solution जो red litmus paper को blue में convert कर रहा है वो एक basic solution है और जो option दे रखे हैं उसमें से pH जो base की तरह अप्रोच कर रहा होगा वो उसका answer होगा 10 for this solution Thank you for watching this video kindly subscribe and share